Exercise 2.3 से स्टार्ट करेंगे fourth question. On dividing x cube minus three x square plus x plus two by a polynomial g x, the quotient and remainder were x minus two and minus two x plus four respectively. Find g x. इस पॉलिनोमियल को हमने एक पॉलिनोमियल जी एक्स से डिवाइड करा तो क्वोशेंट और रिमाइंडर ये दोनों आए। ठीक है, क्वोशेंट ये है, रिमाइंडर ये है। तो हमें डिवाइज़र जो है जी एक्स ये फाइंड करना है। हम जानते हैं डिविडेंड किसके इक्वल होता है, divisor multiply quotient plus remainder. ठीक है, ये डिवीज़न एल्गोरिथम है। तो हमने इसमें सबकी वैल्यू पुट करी। डिविडेंड क्या है हमारे पास, x cube minus three x square plus x plus two. Divisor है जी एक्स जो हमें फाइंड करना है। क्वोशेंट है एक्स माइनस टू और रिमाइंडर है minus two x plus four. तो एक एक करके हम ये वाली जो टर्म्स है इधर ले जाएंगे जी एक्स, इस तरह से फिर जी एक्स की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये रिमाइंडर जो है इसे यहाँ से यहाँ ले जाएंगे। X cube minus three x square plus x plus two. अब माइनस टू एक्स इधर आके हो जाएगा plus two x, plus four इधर आके हो जाएगा माइनस फोर, और यहाँ आर एच एस में बचेंगे g x multiply x minus two. X cube minus three x square x plus two x ये बन जाएगा three x, two minus four ये बन जाएगा माइनस टू। ठीक है, is equal to g x multiply x minus two. X cube minus three x square plus three x minus two. अब ये एक्स माइनस टू है जी एक्स के साथ मल्टीप्लाई में, तो जब यहाँ पे आएगा तो यहाँ डिवाइड में आ जाएगा। ठीक है, और यहाँ रह जाएगा आर एच एस में जी एक्स। तो हमें पता चल गया जी एक्स की वैल्यू क्या होगी। जब इस पॉलिनोमियल को हम इससे डिवाइड करेंगे तो जो क्वोशेंट आएगा वही जी एक्स होगा। ठीक है, तो यहाँ हम डिवाइड कर लेते हैं। डिवाइज़र है हमारे पास एक्स माइनस टू और डिविडेंड बन गया हमारा x cube minus three x square plus three x minus two. इसे हमें डिवाइड करना है। तो हम देखते हैं डिविडेंड के फर्स्ट टर्म को डिवाइड करके डिविजर के फर्स्ट टर्म से, तो जो आता है वो हो जाता है हमारा क्वोशेंट का फर्स्ट टर्म एक्स स्क्वायर। इसकी मल्टीप्लाई करी हमने डिवाइजर से तो ये बन गया x cube minus two x square. ठीक है, X cube minus two x square. नीचे वाले टर्म्स जो है इनके साइन चेंज कर दिए, ये कैंसिल हो गया, minus three x square plus two x square बचा माइनस एक्स स्क्वायर। अब यही चीज़ दोबारा करेंगे, डिविडेंड का फर्स्ट टर्म हो गया माइनस एक्स स्क्वायर, डिविजर का फर्स्ट टर्म एक्स, तो आ गया हमारे पास minus x. Minus x question का नेक्स्ट टर्म, इसकी मल्टीप्लाई करी एक्स माइनस टू से डिविजर से, ठीक है, तो आ गया minus x square plus two x, minus x square plus two x. अब माइनस करेंगे तो साइन चेंज कर दिए, ये cancel, plus three x minus two x, x बचा एक्स और ऊपर से उतार लिया हमने माइनस टू। अब नेक्स्ट स्टेप में डिविडेंड का फर्स्ट टर्म एक्स, डिविजर का फर्स्ट टर्म एक्स, तो एक्स को एक्स से डिवाइड करके आ गया वन, यानी क्वेश्चन का नेक्स्ट टर्म हो गया हमारे पास वन। वन की डिवाइजर एक्स माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स माइनस टू ही आएगा। नीचे वाले टर्म्स जो हैं उनके साइन चेंज कर दिए, एक्स से minus x cancel, minus two plus two cancel, remainder आ गया जीरो। और जो ये हमारा क्वेश्चन आया है यही हमारा जी एक्स है। तो g x is equal to x square minus x plus one.